नमस्ते फ्रेंड, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आज हम बात करेंगे कि बरसात से पहले कौन से वो काम है जो हमें ज़रूर कर लेने चाहिए, जिससे क्या है कि हमारे पौधे भी हरे भरे होंगे और आने वाले समय के लिए नए नए पौधे भी तैयार हो जाएँगे। तो फ्रेंड्स, कुछ लोग बोलते हैं कि हमें बरसात के दिनों में खाद दे देनी चाहिए। ये काम हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हमें बरसात से 10-15 दिन पहले ही खाद दे देनी चाहिए, क्योंकि बरसात का पानी जो होता है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत अधिक होती है, जो हमारे पौधों के लिए अमृत के समान होती है। बरसात के मौसम में ही सबसे ज़्यादा हरियाली होती है, तो हमें अपने पौधों को किसी भी तरह की खाद नहीं देनी चाहिए। केमिकली या लिक्विड खाद किसी भी तरह की नहीं देनी चाहिए, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। पानी आएगा, खाद पानी में बह जाएगी, जो पौधों को नहीं लगेगी। तो ऐसे में हमें कोई भी खाद नहीं देनी चाहिए। अगर कोई खाद देना ही चाहते हैं तो हमें बरसात से पंद्रह दिन पहले ही दे देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, जून के महीने में जो हमने अपने प्लांट्स को गर्मियों से बचाने के लिए मल्चिंग की थी, उनको भी हमें गमलों से लीव्स वगैरह को निकाल देना चाहिए। इससे फंगस लगने का डर होता है। और मल्चिंग के लिए जो हमने वंडरिंग जू वगैरह या टर्टल वाइन या वोल्विंग जू वगैरह लगाई थी, उनको भी हमें गमले से निकाल कर दूसरे गमलों में शिफ्ट करके नए प्लांट्स को तैयार कर लेना चाहिए। और बरसात के दिनों में गमलों की अच्छे से गुड़ाई भी कर देनी चाहिए। इससे क्या होगा कि पौधों की जड़ों में ऑक्सीजन पहुंचेगी और दूसरा पानी ड्रेनेज होल से निकल जाएगा, रूट्स में फंगस लगने की संभावना भी कम हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, बरसात के दिनों में हमें मिट्टी की बहुत ज़रूरत होती है। तो ऐसे में हमें क्या करना है कि गार्डन सॉइल लेके एक बाग और एक बाग सैंड का और एक बाग हमें खाद का लेकर अच्छे से इनको मिट्टी बनाकर अपने गार्डन में रख लेना चाहिए। इससे हम अपने नए प्लांट्स भी लगा सकते हैं और इस मिट्टी में हम कटिंग वगैरह भी लगा सकते हैं। तो अच्छे से मिट्टी को तैयार करके अपने गार्डन में अपने संभाल कर हमें रख लेना चाहिए। बरसात के दिनों में मिट्टी हमें बहुत कम मिलती है। तो फ्रेंड्स, जो गमले होते हैं उनके ड्रेनेज होल को भी हमें अच्छे से चेक कर लेना चाहिए, कहीं ये बंद तो नहीं हो गए हैं। किसी नुकीली चीज़ से लेकर हमें इसे अच्छे से चेक कर लेना चाहिए। बरसात के दिनों में अगर गमलों में बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा हो जाता है तो हमें उन्हें तुरंत ही खाली कर देना चाहिए, नहीं तो प्लांट्स की जड़ें गलना शुरू हो जाती है। अगर हम गमलों के नीचे ट्रे यूज़ करते हैं और वो भी पानी से भर गई है तो उसे भी तुरंत खाली कर दें। इससे क्या है कि प्लांट्स में ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग होने का डर रहता है। तो बरसात के दिनों में हमें इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। बरसात के मौसम में अगर हमें किसी प्लांट्स की कटाई शटाई करनी है या हल्की सी ब्रूनिंग करनी है तो वो भी हमें कर लेनी चाहिए, क्योंकि बरसात के मौसम में अगर हम ब्रूनिंग करते हैं तो इससे क्या होगा कि प्लांट्स में नई नई ब्रांचेस निकलेंगी और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। दूसरा, उसको एक सुंदर सा आकार भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो भी हम कटिंग करते हैं, इस कटिंग को हमें कभी भी फेंकना नहीं चाहिए। इस कटिंग को हमें वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करके उसको लगा लेना चाहिए, चाहे वो सीजनल प्लांट की हो, चाहे वो परमानेंट प्लांट की हो। इस मौसम में ये कटिंग बहुत अच्छे से तैयार हो जाती है और नए प्लांट भी तैयार हो जाते हैं। बस इसमें कुछ ध्यान रखना होता है कि कटिंग को हमें वेल ड्रेन मिट्टी में लगाना है, ओवर वाटरिंग नहीं करना है और लगाने के बाद इसे शेडी एरिया में रखना होता है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कोलियस की कटिंग लगाई थी जो अच्छे से तैयार भी हो गई है और ये दूसरे कोलियस की लगाई थी, ये भी तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, ये यूफोरबिया मिली की जो कटिंग की थी, इसे भी मैं लगाऊँगी। और जब भी हम किसी कटिंग को लगाते हैं तो हमें सबसे पहले उसमें एलोवेरा जेल को लगा लेना चाहिए। अगर एलोवेरा जेल नहीं है तो हमें हल्दी लगा लेनी चाहिए और या फिर फंगीसाइड पाउडर लगा लेना चाहिए। इससे क्या होगा कि हमारे प्लांट्स को फंगस नहीं लगेगी और हमारी जो कटिंग है वो अच्छे से ग्रो होगी और नए प्लांट्स बनेंगे। बरसात के दिनों में प्लांट्स पर किसी प्रकार के कीड़े मकोड़ों का अटैक ना हो, कोई बीमारी ना लगे या फंगस ना लगे, इसलिए हमें नीम ऑयल या किसी फंगीसाइड का स्प्रे करते रहना चाहिए। इसे पंद्रह दिन के बाद या बीस दिन के बाद एक बार ज़रूर करना चाहिए। हमें पत्तों पर नीचे और ऊपर अच्छे से स्प्रे करना चाहिए। अगर बरसात के दिनों में किसी प्लांट्स की हमें रिपोर्टिंग करनी है तो वो भी कर देनी चाहिए। अगर कोई प्लांट्स हमारा रूट बाउंड हो चुका है तो उसको हमें बरसात के मौसम में रिपोर्टिंग करना चाहिए, क्योंकि बरसात के दिनों में रिपोर्टिंग करना अच्छा होता है। और ये मेरा एस्पैरेगस का फर्न का प्लांट है जो बहुत ही रूट बाउंड हो चुका है, मैं इसे रिपोर्ट करूँगी। तो फ्रेंड्स, कोई भी प्लांट्स हो, अगर हमें उसकी रिपोर्टिंग करनी है तो कर देनी चाहिए। और गमले में वाटरिंग तभी करनी चाहिए अगर मिट्टी अच्छे से सूख जाए और चेक करके देखते रहना चाहिए कि मिट्टी अच्छे से ड्राई हो गई है तो तभी पानी दें। अगर हम गीली मिट्टी पे और वाटरिंग कर देंगे तो इससे क्या है कि ओवर वाटरिंग हो जाएगी, जिससे क्या प्लांट की जड़ें जो हैं वो गलना शुरू हो जाएँगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। Thank you, happy gardening.